बिहार में आप्राधी घटनाय थमने का नाम नहीं ले रही है बेगु सराय और हाजिपुर के बाद अब ताजा मामला मुज़फरपुर से है जहां अप्राधियों ने दिन दाहरे हतियार के बल पर करीब 13 लाख रुपए लूट लिये इस घटना को दो बाइक से आए तीन बदमासों ने ICICI बैंक में अंजाम दिया है बाद में सूचना पर पहुँचे पुलिस मामले की जाच शुरू कर दी जाच के दोरान CCTV फूटेज खंगाला गया और अप्राधियों की पहचान की जा रही है फिलाल घटना में बैंक की लापरवाही बताई जा रही है इस घटना से पूरे सहर में दैसत का महाल बना हुआ है वहीं प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि अपराधियों के अंदर घुसे और सब को एक कोने में बैठने के साथ साथ मोबाइल को जेब में रख लेने की सक्त हिदायत दी इसके बाद अराम से घटना को अंजाम देकर फरार हो गया फिलाल अपराधियों के दोरा उप्योग किया गया एक बजाज पलसरपाई को जब्ट कर लिया गया है साथ ही CCTV फूटेज को खंगाला जा रहा है अंदर में आया था तीन आदमी फिस्टल या कुछ छोटा वाला बंदू के लिए हुआ था गाड तो को बैठा की जाया था यही पर हम लोग उस साइट थे जब मैं बैंक में इन किया तो दो लगड़ा आगे था बादबागी स्टाफ जो थे यांके और कुछे के स्टमर जो जमीन पर बैठे हुए थे तो हमने पुछा कि लिंक नहीं है क्या तो वह दो लड़का जो अपरादी था वो का कि बावू लिंक है तो आओ इधर प्रक्रट चेकर वाओ उसके अंदर चलके बैठो तो एक साथी के पास मेरा 56,000 था जिसका पेंसलिफ मेरा भरा हुआ है एक 15,000 के हम अधर बैंक के लिए रखे हुए थे जामा करने के लिए वो भी ले गए नहीं हमको तो नहीं एक साथी को मारे है एक जापक अबराए हम दिना आंप का था हम लोग उसकी वी तर रखे बातन का है हम लोगोंने देट्र सव भी लूप तो थे हुआ है उसको देटक अधर कर का फो इसकी दो फिती गए रखे मीलेशा हो पाया है वह हम चेक करहा है अभी जो जानकारी मिली है उसमें कितने लोग पक्रक् कितने संख्या में थे आप राधी कर रहा है वोटरसाइड पर आने पार है तो वोटरसाइड पर एक पलसत था जो पलसत की परामद्गी हो चुकी हो चुकी है